दोपहर का समय था। रोहिणी अपने कमरे में लेटकर मोबाइल में कोई वीडियो देख रही थी। तभी उसकी सास कमरे में आई और कहने लगी, बहू, मुझे भूख लगी है। रोहिणी झुंझला उठी और कहने लगी, अरे, थोड़ी देर पहले ही तो फल काट कर दिए थे आपको, इतनी जल्दी भूख लग गई? जानकी जी सकुचा गई और कहने लगी, पता नहीं बहू, आजकल इतनी भूख लग रही है, अब मेरे घुटनों में दर्द हो रहा है, नहीं तो मैं खुद ही रोटियां सेक लेती। तुम चलो ना, मेरे लिए चार रोटियां सेक दो। रोहिणी ने मोबाइल एक किनारे रखा और भुनभुनाते हुए रसोई में चली गई। हालांकि चार रोटियां सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगता था, फिर भी उसे रोज रोज अपनी सास के लिए गर्मा गर्म रोटी बनाने में अब झुंझलाहट होने लगी थी। रोहिणी खुद दोपहर में दाल चावल खाती थी, लेकिन उसकी सास को डॉक्टर ने दोपहर में रोटी खाने के लिए कहा था तो मजबूरन उसे रोटियां बनानी पड़ती थी। अब अगर वह रोटी बनाने से इनकार करती तो बात उसके पति सुधाकर तक पहुंचती और फिर पति उस पर नाराज हो जाता। इसलिए वह मन महसूस कर सास के लिए रोटी बनाने में जुट गई। जब रोटी बनकर तैयार हो गई तो उसने अपनी सास को खाना परोस कर दे दिया। अब खाने के समय सुधाकर ने एक नियम बनाया था कि वह माँ से रोज वीडियो कॉल पर बात करता था। इससे वह देखता था कि उसकी माँ खाना सही ढंग से खा रही है या नहीं, क्योंकि उसकी माँ खाने पीने के मामले में बहुत लापरवाह थी। वह शुरुआत में भी दाल और सब्जी वगैरह ज़्यादा नहीं खाती थी और अब डॉक्टर ने उन्हें सब कुछ खाने के लिए कहा था तो सुधाकर देखता था कि वह ठीक से खा रही है या नहीं। इसलिए जानकी जी ने वीडियो कॉल लगाया और बेटे के सामने ही खाना खाने लगी। इस बात से भी रोहिणी को बहुत चिढ़ मचती थी और वह सोचती थी कि सास जानबूझकर ऐसा करती है ताकि वह उनके खाने पीने में कोई भेदभाव न कर पाए। वह इतनी चिढ़ी हुई रहती थी कि कभी कभी सोचती थी कि सास को बासी रोटियां ही फिर से सेक कर दे दे, लेकिन उसे ऐसा करने की हिम्मत नहीं होती थी, क्योंकि अगर जानकी जी को जरा भी संदेह हो जाता और वह सुधाकर को बोल देती तो फिर सुधाकर उसकी अच्छे से खबर ले लेता। ऐसे ही एक रात सुधाकर को ऑफिस से आने में देर हो रही थी। उसकी सास तय समय पर ही खाना खा लेती थी, इसलिए उसने अपनी सास को खाना दे दिया था। खाना खाने के थोड़ी देर बाद ही उसकी सास अपने कमरे से आवाज लगाते हुए बोली, बहू, अब दूध भी गर्म करके दे दो। तब रोहिणी बहुत चिढ़ गई और सोचने लगी कि दिन रात मेरी सास मुझे खाने पीने के लिए ही आवाज लगाती रहती है। वह ये नहीं समझ पाई कि अब इस उम्र में उसकी सास बस खाने पीने का ही तो ध्यान रख सकती है, बाकी उनकी कुछ ज्यादा फरमाइशें तो थी नहीं। वह ना तो बहू से अपने पैर दबवाती थी, ना ही बहू पर कोई रोक टोक लगाती थी। बस उनसे भूख बर्दाश्त नहीं होती थी तो वह समय समय पर उससे कुछ न कुछ खाने के लिए मांगती रहती थी। जब उन्होंने उसे दूध गर्म करने के लिए कहा तो वह रसोई में गई। दूध उबालते हुए वह सोचने लगी कि मेरी सास बस मुझे खाने पीने के लिए परेशान करती रहती है। ऐसा करती हूँ कि आज से मैं सास को दूध में पानी मिलाकर दे देती हूँ, तब इन्हें पता चलेगा। उसने अपनी सास के गिलास में आधे से थोड़े कम में गर्म पानी भर दिया। उसके बाद उसने दूध मिला दिया।
उसने एक चम्मच से दूध चखा तो दूध का स्वाद अच्छा नहीं लग रहा था। वह सोचने लगी कि ऐसे तो सास को पता चल जाएगा कि इसमें पानी मिला हुआ है, इसलिए उसने दूध में थोड़ी सी चीनी भी मिला दी। फिर वह सोचने लगी कि बस अब सुधाकर के वापस आने से पहले मैं इन्हें दूध दे देती हूँ। अगर ये दूध के स्वाद में कोई शिकायत भी करेंगी तो मैं इन्हें बहला दूंगी कि दूध वाला ऐसा ही दूध देकर गया है तो मैं क्या करूँ। ऐसा सोचकर वह मन ही मन मुस्कुरा उठी। थोड़ी देर पहले ही उसकी सास फोन पर किसी से बातें कर रही थी, तो भी वो बहुत चिढ़ गई थी कि मुझे तो यहाँ काम पर लगा रखा है और खुद फोन पर गप्पे मारती रहती हैं। दूध में पानी मिलाने के बाद उसका मन एक अलग ही संतुष्टि से भर उठा। उसके होठों पर एक कुटिल मुस्कान तैर गई। उसके बाद जब डायबिटीज से पीड़ित सास के दूध में पानी और चीनी मिलाकर बहू रसोई से बाहर आई, तभी अचानक से सामने का नजारा देखकर उसके होश उड़ गए, क्योंकि हॉल में सुधाकर उसके पिता अविनाश जी के साथ बैठा हुआ था। अपने पिता को वहां पर बैठे हुए देखकर रोहिणी हैरान रह गई। वो भागती हुई अपने पिता के पास गई। उनके घुटनों के पास बैठकर वह परेशान स्वर में कहने लगी, बाबूजी आप यहाँ क्या कर रहे हैं और आपकी आंखों में यह आंसू क्यों हैं? सब ठीक तो है ना? अविनाश जी कुर्ते के छोर से अपने आंसू पोंछ कर बोले, कुछ नहीं बेटा, देखना दामाद जी मुझे यहाँ लेकर चले आए, इनसे बोलना कि मैं बेटे बहू के साथ ही रहूंगा। रोहिणी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वह हैरानी से सुधाकर की ओर देखने लगी तो सुधाकर ने रोहिणी से कहा, बातें बाद में करना, पहले बाबूजी के लिए कुछ खाने पीने के लिए लेकर आओ। रोहिणी झट से रसोई में गई। उसने जल्दी जल्दी एक कटोरी में सब्जी निकाली, दूसरी कटोरी में दाल निकाली और गर्मा गर्म रोटी सेक कर अपने बाबूजी के लिए खाना लेकर आई। खाना देखते ही अविनाश जी की आंखों में आंसू आ गए। रोहिणी को तो कुछ समझ नहीं आ रहा था। सुधाकर ने अपने ससुर जी से कहा, पापा जी चलिए हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाइए और खाना खा लीजिए। वो थके हुए कदमों के साथ रूम में गए। हाथ मुंह धोने के बाद वो बाहर आए तो सुधाकर ने साफ तौलिया आगे बढ़ाते हुए कहा, लीजिए हाथ मुंह पोंछ लीजिए। फिर अविनाश जी डाइनिंग टेबल पर बैठ गए और खाना खाने लगे। जब वो खाना खाने लगे तब सुधाकर बहुत प्यार से उन्हें खाना खाते हुए देख रहा था। तभी जानकी जी अपने कमरे से निकलकर बाहर आ गई। वो कहने लगी, बेटा सिर दर्द की दवाई ले आया तू, बहुत तेज सिर में दर्द हो रहा है। अविनाश ने कहा, माँ आपने खाना खा लिया तो यह गोली खा लीजिए। जानकी जी ने कहा, बेटा मैंने खाना खा लिया है। फिर वो भी अविनाश जी के पास ही आकर बैठ गई और अविनाश जी की ओर देखते हुए बोली, भाई साहब जीवन में सुख दुख तो लगा ही रहता है, लेकिन बच्चे अगर लायक हो तो बुढ़ापा आसानी से कट जाता है। अविनाश जी बोले कि आपका बेटा बहुत लायक है, ये न केवल आपका ध्यान रखता है बल्कि आज इसने मेरी तकलीफों को भी समझा। रोहिणी को समझ नहीं आ रहा था कि यह लोग क्या बातें कर रहे हैं। ऐसा लग रहा था जैसे उसकी सास को भी सब कुछ पता है।
अविनाश जी ने जब खा लिया, तब रोहिणी ने सुधाकर से पूछा, अब तो बताओ बात क्या है? सुधाकर ने उसे एक कोने में ले जाकर धीरे से कहा, देखो, अब पापा जी यहीं पर रहेंगे। तुम हमारे बगल वाले कमरे की साफ़ सफ़ाई करके पापा के रहने की व्यवस्था कर दो। यह सुनकर रोहिणी हैरान रह गई और कहने लगी, क्यों? क्या भैया भाभी ने पापा के साथ कोई गलत व्यवहार किया है? तुम बताओ मुझे, मैं उनकी खबर लूँगी। सुधाकर बोलने लगा, जानो दो यार, जो जैसे कर्म करता है, वैसे फल भुगतेगा। हमें बस अपना कर्म सही रखना चाहिए। तुम्हारी भाभी दोपहर में बाबूजी को दाल में पानी मिलाकर परोस रही थी। बाबूजी ने बस इतना ही कहा कि इतनी पानी वाली दाल मुझे अच्छी नहीं लगती है। तो तुम्हारी भाभी ने घर में बहुत झगड़ा किया और दोपहर से तुम्हारे बाबूजी को खाना भी नहीं दिया था। शाम को तुम्हारे भैया घर आए तो उन्होंने भी तुम्हारे बाबूजी को ही उल्टा सीधा सुना दिया। तब बाबूजी गुस्से में घर छोड़कर निकल गए थे। इसी दौरान बाबूजी मुझे एक मंदिर के बाहर मिले और मैं इन्हें घर ले आया। पहले तो यह कुछ बता ही नहीं रहे थे। बाद में मैंने इनसे जब अपनी कसम देकर पूछा तो इन्होंने रोते हुए सब कुछ बता दिया। यह बहुत दुखी थे कि बुढ़ापे में बच्चे बुज़ुर्गों के खाने पीने के साथ भेदभाव क्यों करते हैं? क्या बूढ़े लोग इतने बेकार होते हैं कि उन्हें सही ढंग का भोजन भी ना मिल पाए? यह सुनकर रोहिणी, जो थोड़ी देर पहले तक भैया भाभी पर क्रोधित थी, वह शर्मिंदा हो उठी, क्योंकि खुद उसने भी तो सास के दूध में पानी मिलाया था। हालाँकि घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसे भी तो यही लगता था कि बूढ़ी सास को दूध पीने की ज़रूरत क्या है। उसकी आँखों में पश्चाताप के आँसू आने लगे। उसका पति कितना अच्छा है, जो उसके बूढ़े पिता को अपने घर ले आया था और वह कितनी गंदी मानसिकता की हो गई थी कि अपनी ही सास के घर में दूध में पानी मिला रही थी। उसकी आँखों से टप टप आँसू टपकने लगे। तो सुधाकर बोला कि मुझे पता है कि तुम्हें अपने भैया भाभी के व्यवहार से बहुत दुख पहुँचा है, लेकिन तुम्हारे बाबूजी का ध्यान रखने के लिए हम लोग हैं ना तो फिर तुम्हें चिंता करने की क्या ज़रूरत है? वैसे भी तुम्हें पापा की चिंता लगी रहती थी तो अब ये यहीं रहेंगे तो तुम्हें भी उनकी चिंता नहीं होगी। रोहिणी बस इतना ही बोल पाई कि आप कितने अच्छे हैं, एक दामाद होकर भी अपने ससुर जी के लिए इतना कुछ कर रहे हैं आप। सुधाकर धीरे से हंस पड़ा और कहने लगा, तुम भी तो एक बहू होते हुए मेरी माँ का इतने अच्छे से ध्यान रखती हो, मेरी माँ की इतनी देखभाल करती हो तो मैं तुम्हारे पिता के बारे में क्यों नहीं सोचूँगा? रोहिणी की आँखों से पश्चाताप के आँसू टपकने लगे कि वह सच में कहाँ सास का ध्यान रख रही थी। वह तो आज अपनी सास को दूध में पानी मिलाकर देने जा रही थी। उसने मन ही मन खुद को कोसना शुरू कर दिया कि यह मैं क्या करने जा रही थी। वह तो अच्छा हुआ कि आज उससे यह पाप होने से बच गया था। वह रसोई में गई, उसने वह पानी मिला हुआ दूध खुद पी लिया और उसने संकल्प लिया कि आज के बाद से वह कभी भी अपनी सास के खाने पीने में कोई भेदभाव नहीं करेगी। जिस तरह उसे खुद के पिता के लिए दर्द हुआ था कि भाभी ने उनके खाने पीने में लापरवाही क्यों की, उसी तरह उसे अपनी सास के बारे में भी सोचना होगा कि उसकी सास के साथ कभी कोई गलत व्यवहार ना हो। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।